दोस्तों यार, आज हम बात करने वाले हैं ओनिडा की तरफ से आने वाले एक ब्रांड न्यू स्मार्ट टीवी के बारे में। ये जो स्मार्ट टीवी है आप सभी को 32 इंच के स्क्रीन साइज़ के साथ देखने को मिलेगा। और आप सभी को बता दूं, अगर आप सोच रहे हो एक अफोर्डेबल प्राइस में जो है एक टीवी लिया जाए जो कि 32 इंच की स्क्रीन साइज़ का हो, तो यहाँ पे आप सभी के लिए टीवी अच्छा रह सकता है। एंड ये जो टीवी है अच्छे फीचर्स के साथ आता है। वहीं पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें मिलेगा आप सभी को वीडा का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा। जी हाँ, ये जो है ऑपरेटिंग सिस्टम में सभी एप्लीकेशंस वगैरह चलते हैं। आप सभी को कंप्लीट डिटेल्स बताता हूँ इसी टीवी के बारे में। तो जो रेजोल्यूशन है इस टीवी की वो हमें जो है एचडी रेडी की देखने को मिलेगी and A plus grade panel के साथ आता है ये स्मार्ट टीवी, जिसमें आप सभी 16.7 मिलियन कलर्स को देख पाओगे। विविड डिस्प्ले है एंड कलर्स वगैरह अच्छे दिखते हैं इसी स्मार्ट टीवी के जो है स्क्रीन पे। यहाँ पे हम बात करें ऑडियो की, तो ऑडियो में आप सभी को डॉल्बी ऑडियो और डीटीएस ट्रू सराउंड का जो है साउंड जो होता है वो मिलता है। So crystal clear sound quality आप सुन पाओगे। एंड जो यहाँ पे रिचनेस होती है साउंड क्वालिटी में, ऑडियो में जो डेप्थ क्लैरिटी होती है वो सभी काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे एंजॉय कर पाओगे। वहीं पे जैसा मैंने आप सभी को बताया, ऑपरेटिंग सिस्टम जो इसमें मिलता है वो वीडा का है। तो यहाँ पे आप सभी को जो है वीडा का वॉइस असिस्टेंट भी मिल जाता है। तो यहाँ पे आप कमांड्स वगैरह भी दे पाओगे जैसे आप गूगल असिस्टेंट में करते हो, I mean Google assistant के साथ करते हो। तो वहीं पे आप सभी को इस टीवी के जो प्राइस है वो बताऊँगा थोड़ी देर में। पहले बात करते हैं इसके कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। तो यहाँ पे टोटल दो एच डी एम आई के पोर्ट्स आप सभी को मिल जाएंगे, दो यू एस बी के पोर्ट्स मिल जाएंगे। एंड 2022 का जो है लॉन्च ईयर इस टीवी का, यानी अभी अभी लॉन्च हुआ है एंड एकदम लेटेस्ट है। एंड वॉल माउंट के साथ आता है ये टीवी, तो आपको वॉल माउंट जो है सेपरेटली बाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड जो स्पीकर्स का आउटपुट है वो आप सभी को 20 वाट का जो है सुनने को मिल जाएगा। वहीं पे बात करें एप्लीकेशंस वगैरह की, तो यहाँ पे वीडा का ऑपरेटिंग सिस्टम है। सो आप सभी को नेटफ्लिक्स, यूट्यूब जैसे एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। प्राइम वीडियो भी चलता है, बट यहाँ पे डिज्नी प्लस हॉटस्टार जो है इसमें नहीं चलेगा, सो वो आप सभी को ध्यान में रखना पड़ेगा। स्क्रीन मिररिंग भी आप इसके साथ कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो कनेक्टेड ऑप्शंस है उनमें आप सभी को बताया मैंने एच डी एम आई और यू एस बी के पोर्ट्स मिल जाते हैं। और जो पावर कंजम्पशन है इस टीवी का वो 100 टू 240 वोट्स का है। सो यहाँ पे जो है आपको पावर रिक्वायरमेंट्स कुछ इस तरह की देखने को मिल जाएंगी। एंड जो है इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो twelve thousand nine hundred ninety nine rupees का ये टीवी है, आप सभी को फ्लिपकार्ट पे देखने को मिलेगा। ये जो स्मार्ट टीवी है ओनिडा का 32 इंच, इसका जो मॉडल नेम है वो 32IV है। सो इस नाम से आप इसे सर्च कर सकते हो। एंड ये जो है रिमोट के साथ भी आता है। रिमोट में आप सभी को हॉटकीज भी देखने को मिल जाएंगी एंड वॉइस असिस्टेंट भी आप जो है इसी से लॉन्च कर पाओगे। एंड कनेक्टिविटी ऑप्शंस में सभी जो है आपको पोर्ट्स मिल जाते हैं, जैसा मैंने आप सभी को बताया। एंड यहाँ पे बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही इस टीवी के बारे में। इस टीवी के डिज़ाइन भी अच्छी है, बेजल लेस के डिज़ाइन के साथ आता है टीवी, आप इसे स्टैंड पे भी लगा सकते हो। सो आप सभी को कैसा लगा ये टीवी, ये वीडियो ज़रूर से बताना अपने ओपिनियंस कमेंट बॉक्स में। और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे नए हो तो। मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में।